तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे MSC Physics कोर्स के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ कि MSC Physics का कोर्स आखिर क्या होता है इसमें किस परकार के सब्जेक्ट्स होते हैं आखिर जया कोर्स कितने वरश का कोर्स होता है इस कोर्स का eligibility criteria क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे job profiles के बारे में आपसे मैं discuss करने वाला हूँ कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस परकार की job मिल सकती है तो जया सारी बातों को मैं आपसे इस वीडि physics course के बारे में और दोस्तों अगर आपने 12 अफ़ जया graduation की class को पास कर लिया है और अगर आपको जये जानना है कि 12 अफ़ जया graduation की class को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से courses होते हैं तो मैंने उन वीडियो का link इस वीडियो के description में दे दिया है आप इस वीडियो के खतम होन Master of Science और M.Sc. Physics का जो course है वो एक post graduate level की degree का course होता है इस course के मादम से आप एक deep research करते हो अगर आपको physics की field में और जादा गहराई से समझना है तब आपको इस course को आपको जरूर करना चाहिए तो अगर आप physics की field में काफी यदा interest रखते हो तब तो आपको जया course आपको जरूर कर का course होता है जिसमें कुले चार समेस्टर होते हैं और एक समेस्टर की जो length होती है वो दोस्तों शे महीने तक ही होती है अभी आप से मैं eligibility criteria के वारे में आप से मैं discuss करने वाला हों की जैने अगर आप इस course को करना चाहते है तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना पड़ेगा तो इस course को करने के लिए दोस्तों आपको जो graduation की जो degree है उसे आपको pass करनी पड़ेगी पर जातर जो students होते हैं वो B.Sc. Physics का course पूरा करने के बाद ही इस course को करते हैं अभी आप से मैं job profiles के वारे में आप से मैं discuss करने वाला हों की जैने अगर आप इस course को पूरा कर लेते हो जैसा अब आपकी personal skill और knowledge की उपर depend करता है कि आपको कौन से sector में आपको job मिल सकती है अभी आप से मैं subjects के बारे में आप से मैं discuss करने वाला होगी यह आप इस course में आगर किस परकार के जो subjects होते हैं वो आप study करते हो तो इस course में आप mathematical, methods, classical, mechanics, advanced, optics, atomic, spectroscopic, sectoral subjects, topics आप इस course के दोरान आप study करते हो और भी इस course में कई सारे subjects होते हैं जो आपको इस course के दोरान आपको करवाए जाते हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कई universities और college के slayvers के हिसाफ से जैज जो subject हैं वो different भी हो सकते हैं तो दोस्तों इस बीडियो में मैंने आपसे MSC Physics course के बारे में आ मुझे लगता है कि आपको इस बीडियो के माद्यम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है तो दोस्तों आप नीचे मझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस बीडियो के description में और वे कई सारे courses के लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद